हेलो, क्या हम रिकॉर्ड कर रहे हैं? ओके, कर रहे हैं। सो, दोस्तों welcome to the channel knowledge in general. मेरा नाम है अमित कश्यप और आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल पे। और दोस्तों आज का ये क्विक एपिसोड जो मैं बना रहा हूँ ये StreamYard के उन लोगों के लिए है जो गेस्ट को अपने साथ लाइव में बुलाते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि गेस्ट अपनी लॉगिन आईडीज़ वगैरह नहीं देना चाहता, यानी कि जब वो लिंक पे क्लिक करता है वो चाहता है वो डायरेक्टली लॉगिन हो जाए या सीधा आपके साथ कनेक्ट हो जाए विदाउट गिविंग एनी फेसबुक और यूट्यूब Authentication. तो वो बहुत ही ईजी है। वो इनिशियल टाइम पे ही, जिस टाइम पे आप अपना ये ज्वाइनिंग लिंक बनाते हैं या फिर सेटिंग्स में जाके इस चीज़ को चेंज कर सकते हैं, ये बहुत ही ईजी स्टेप है। और अगर आपने इसको नहीं किया है तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि without login IDs, without giving any email IDs आपका गेस्ट आपके साथ लाइव में कैसे ज्वाइन कर सकता है। So without wasting much more time let us move to the computer screen. और अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ लगे बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आपको इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो दोस्तों ये पहुंच गए हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर और यहाँ पर हम StreamYard के अंदर हैं। StreamYard में यहाँ पे एक एंटर ब्रॉडकास्ट का ऑप्शन है, इसको दबा लेते हैं और हम अब ब्रॉडकास्ट के अंदर एंटर हो जाएंगे। सो दोस्तों ये हम ब्रॉडकास्ट के अंदर आ गए हैं और ब्रॉडकास्ट के अंदर आप देखेंगे जब हम यहाँ से इधर शेयर करते हैं इनवाइट लिंक पे, जैसे इनवाइट करने के लिए यहाँ से हम जो कॉपी करते हैं लिंक, ये लिंक जब कॉपी कर देते हैं आपको एक सेटिंग में जाना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक्सट्रीम राइट साइड में जो सेटिंग ऑप्शन है उस पर क्लिक कीजिए। सेटिंग में जब जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आती है गेस्ट्स, गेस्ट पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखिएगा तीन ऑप्शन दे रखी हैं। ये मैंने अपने ट्यूटोरियल वीडियो में पहले भी बताया था, बट वो जल्दबाजी में होते हैं जो इनिशियल ट्यूटोरियल वीडियोस थी। तो आप ये समझ लीजिए कि यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, गेस्ट, सी, व्यूअर्स कमेंट्स। इस पर आप टिक रखिए क्योंकि जब भी आपका व्यूअर आपके साथ जुड़ा होगा तो वो पब्लिक comment देख सके। सेकंड चीज़ play sound when guest enter, जब गेस्ट आएगा तो एक बीप होगी। थर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क पे अगर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पे लिखा आ रहा है require all your guest to authenticate with YouTube और Facebook. This is required if you want the ability to ban the guest from the studio. यानी कि अगर ये चीज़ ऑप्शन ऑन है तब वो हमेशा ऑथेंटिकेट होकर आपके पास आएगा, सो दैट कल को अगर आप बैन करना चाहो तो आप बैन कर सको। इसका मीनिंग ये है कि अगर आप इसको ऑफ कर देते हैं तो अब क्या होगा कि गेस्ट लिंक पे क्लिक करेगा without using any YouTube account या फिर FaceBook Page या फिर उसका आईडी के बिना ही वो आपके साथ जो है स्क्रीन पे जुड़ जाएगा। लेकिन कल को आप उसको ब्लॉक करना चाहोगे तो ब्लॉक नहीं हो पाएगा। सो अगर आपने इसको ऐसे रखा है और इसको कैंसिल कर दिया है तो अब जो लिंक आपने क्रिएट करा था उसके अंदर ये हो जाएगा कि वो सिर्फ क्लिक करेगा और आपके साथ सीधा की सीधा यहाँ पे जुड़ जाएगा without using any further more authentications. तो दोस्तों ये एक चीज़ है, वैसे प्रेफरेबल यही है कि आप इसको जो है ऑथेंटिकेट करें। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो इट मीन्स कि जो अपना ये जो लिंक होता है वो बहुत ज़्यादा पब्लिकली स्प्रेड मत कीजिए। सो दोस्तों इस वाली वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। This is Amit Kashyap signing off and thanks for watching this video दोस्तों।